हेलो फ्रेंड्स, मैं Vishnu RK exam cracker के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज की इस क्लास में मैं आपके साथ जो अभी हाल ही में SSC CPO का अक्टूबर 2023 में एग्ज़ाम हुआ है, जो कि 3 से 5 अक्टूबर के बीच आपका एग्ज़ाम हुआ है, 3 दिन एग्ज़ाम चला था, उसके जो ssc के official papers हैं उनके सॉल्यूशन डिस्कस करूंगा। और यहाँ पर मैं आपका जो रीजनिंग सेक्शन है उसके पूरे, अ, जो सॉल्यूशन है वो बिल्कुल शॉर्ट और इजी ट्रिक्स के साथ डिस्कस करूंगा। आज की क्लास में हम जो है 3 अक्टूबर 2023 का जो Shift 1 का पेपर है उसके रीजनिंग सेक्शन के क्वेश्चंस को बिल्कुल शॉर्ट ट्रिक्स के साथ सीखेंगे। और जिनका भी SSC CGL tier 2 का, CHSL tier 2 का या फिर जो आपका दिल्ली पुलिस का इनका एग्जाम है, वो कैंडिडेट्स इस वीडियो को ज़रूर देख लीजिए, क्योंकि इसी पैटर्न पर बेस्ड जो सेम टाइप के क्वेश्चन आपको आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो बार-बार इन क्वेश्चन को देखिए और बार-बार इनकी प्रैक्टिस करिए। तो देखते हैं ये 3 अक्टूबर 2023 का जो Shift 1 का पेपर है उसका सॉल्यूशन देखते हैं। सबसे पहला ये क्वेश्चन है आपका सीटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन है। 7 लोग हैं A B C D E F G, उनको अरेंज करना है हमको एक रो में एक लाइन में। फेस उनका नॉर्थ की तरफ है, तो ध्यान रखना है फेस नॉर्थ की तरफ है, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, क्योंकि इससे ही आप जो है उसके दाएं या बाएं यानी लेफ्ट और राइट का एग्जैक्टली पता लगा सकते हैं। सबसे पहली इंफॉर्मेशन है only one person sits to left of D, यानी डी के लेफ्ट में सिर्फ एक पर्सन है। इसका मतलब क्या हुआ, डी के राइट में बचे हुए 5 लोग बैठे हुए, ये हमने बैठा लिए। अगली इंफॉर्मेशन देखिए आप, A is an immediate neighbour of D, A जो है वो डी का इमीडिएट नेबर है, अभी इसको छोड़ते हैं हम। Only 2 people sit between F and D, F और डी के बीच में सिर्फ 2 लोग बैठेंगे, ये कंफर्म इन्फॉर्मेशन है हमारे पास। तो डी और एफ के बीच में 2 लोग बैठेंगे तो एफ उसके राइट में ही हो सकता है, क्योंकि लेफ्ट में तो सिर्फ एक ही पर्सन बैठा है उसके। फिर पिछली इन्फॉर्मेशन पाते हैं, A is immediate neighbour of D, और फिर आपकी एक और इन्फॉर्मेशन है only 3 people sit between C and G, B is not an immediate neighbour of G, only 2 people sit between E and A. तो ए के बारे में कहाँ कहाँ बताया गया आपका लास्ट स्टेटमेंट में और शुरू वाले में। ए जो है डी का इमीडिएट नेबर है, तो ये ए हो गया मान लिया। और लास्ट में बताया गया only 2 people sit between E and A, E और ए के बीच में 2 लोग हैं तो ई आपका यहाँ आना चाहिए। फिर आपकी दो जो स्टेटमेंट दी गई है वो है only two, only 3 people sit between C and G, C और जी के बीच में 3 लोग हैं और बी जो है जी के पास में नहीं बैठा है। इसका मतलब क्या हुआ, बी आपका यहाँ पर बैठेगा, सी यहाँ पर और जी आपका यहाँ पर। यही आपकी पॉसिबिलिटी है जो इनकी सीटिंग अरेंजमेंट कर सकती है, क्योंकि अगर बी यहाँ पर इधर आ गया तो आपका बी जी के साथ हो जाएगा, तो बी को सी के पास बैठाना पड़ेगा और लास्ट में आपका सी होगा। इसने क्वेश्चन पूछा एक्सट्रीम राइट हैंड पर कौन बैठा है, तो ये कौन बैठा है, सी बैठा है एक्सट्रीम राइट हैंड पर। ऑप्शन ए बिल्कुल आपका करेक्ट होगा। तो ये आपका लीनियर सिटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन था। नेक्स्ट आपका 2 स्टेटमेंट दी गई है, सिलोगिज्म का ये क्वेश्चन है, उनके बेस पर हमको बताना है कंक्लूजन ट्रू है या फॉल्स है, यानी वो फॉलो कर रहे हैं या नहीं।
सबसे पहले हम स्टेटमेंट के बेस पर जो है वेन डायग्राम ड्रॉ करेंगे, उससे देखेंगे कंक्लूजन को। ऑल प्लांट्स आर वेजिटेबल्स, सभी प्लांट पी से प्लांट वो वेजिटेबल है। सम प्लांट आर पॉइजनस, कुछ प्लांट है वो पॉइजनस है, पीओ से पॉइजनस। अब पहला कंक्लूजन है ऑल वेजिटेबल्स आर पॉइजनस, सभी वेजिटेबल पॉइजनस है। तो ये पॉसिबिलिटी आपकी हो भी सकती है, नहीं भी, ये कंफर्म नहीं है इनके बारे में कि वो सभी जो आपकी वेजिटेबल है पॉइजनस हो। तो ये कंक्लूजन वन आपका फॉलो नहीं करेगा, अगर कंफर्म होता तो ये फॉलो करता। सेकंड है आपका सम प्लांट्स आर पॉइजनस, कुछ प्लांट पॉइजनस वो हमेशा हो गई, ये कुछ पार्ट कॉमन हमेशा रहेगा, तो कंक्लूजन टू फॉलो कर रहा है, तो ऑप्शन टू आपका करेक्ट होगा। सिक्स फ्रेंड है, ये भी आपका सिटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन है, ये आपका सर्कुलर सिटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन है। छः फ्रेंड है, वो सभी सेंटर की तरफ फेस करके सर्कल पर बैठे हैं। हमने छः लोगों को बैठाना है, ये छः लोग हो गए आपके, सेंटर की तरफ फेस है। Kanak sits third to right of Sona, Kanak जो है सोना के राइट में थर्ड, ये सोना मान लिया बैठी है, इसके राइट में जो है कनक थर्ड पोजीशन पर, यानी ये कनक होगा आपका, इसके अपोजिट में बिल्कुल। Kapil is an immediate neighbour of Mani, इसको अभी छोड़ते हैं। Goldie sit second to right of Mani, Sona is immediate neighbour of Kapil and Suresh. अब इन तीनों स्टेटमेंट से देखते हैं, सोना जो है इमीडिएट नेबर है कपिल और सुरेश का, तो सोना कपिल और सुरेश की इमीडिएट नेबर है, तो कपिल को यहाँ पर पुट करते हैं, सुरेश को यहाँ पर। उसके साथ ही इसने एक और कंडीशन दी है कि जो कपिल है वो इमीडिएट नेबर है मनी का, कपिल मनी का इमीडिएट नेबर है तो मनी यहाँ पर आएगा, और जो गोल्डी है वो second to right of Mani, तो ये गोल्डी यहाँ पर आएगी। तो इस अरेंजमेंट में सभी इंफॉर्मेशन, सभी चीज़ें करेक्ट मिल रही हैं, तो ये आपका करेक्ट अरेंजमेंट है। फिर आपका पूछा गया है क्वेश्चन में immediate right of Goldie, Goldie के इमीडिएट राइट में कौन है, तो राइट आपका कहाँ पर होगा, ये सुरेश होगा, ऑप्शन वन बिल्कुल आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है नंबर सीरीज का क्वेश्चन है, हमको बीच में एक क्वेश्चन मार्क दिया है, वो मिसिंग नंबर निकालना है। देखिए यहाँ पर ध्यान से देखेंगे आप तो आपको दो सीरीज नजर आएंगी, क्योंकि नंबर एक बार बढ़ रहा है एक बार घट रहा है। तो दो सीरीज यहाँ पर है आपकी टोटल, 35 से 40, 40 से 45, प्लस पाँच हुआ है। फिर क्वेश्चन मार्क से सैंतालीस, सैंतालीस से आपका तिरपन, यहाँ पर प्लस छः हुआ है। तो प्लस छः करेंगे, इसका मतलब क्वेश्चन मार्क के प्लेस पर आपका जो है सैंतालीस माइनस छः होना चाहिए, जो कि इकतालीस आएगा। तो दो सीरीज है, एक प्लस छः की, एक आपकी प्लस पाँच की, तो आपका क्वेश्चन मार्क के प्लेस पर फोर्टी वन आएगा। नेक्स्ट आपका फिगर सीरीज का ही क्वेश्चन है, ये आपकी सीरीज रिपीट हो रही है, क्वेश्चन मार्क के प्लेस पर बताना है कौन सा आपका डायग्राम आएगा इनमें से। कुछ पैटर्न है यहाँ पर, वो पहचानना हमें। <clears throat> सबसे पहले पहले से दूसरे फिगर में देखते हैं हम, तो आपका एक नया लेटर पी आया है यहाँ पर, बाकी चार लेटर सेम है।
फिर दूसरे से तीसरे में देखते हैं कोई नया लेटर नहीं आया, सेम लेटर्स है। तीसरे से चौथे में देखते हैं तो एक नया लेटर सी आया। इसका क्या मतलब है कि आपके यहाँ पर दो चेंजेज आए हैं, एक से दो में चेंजेज है, दो से तीन में अलग है, फिर तीन से चार में एक से दो वाला है और चार से जो क्वेश्चन मार्क में आएगा वो आपका दो से तीन वाला आएगा। तो देखते हैं एक से दो में क्या चेंज है। एक से दो में ध्यान से देखिए आप, जो सेंटर में एलिमेंट है वो एक नया एलिमेंट आया है, पी आ गया है, ठीक है। और जो बी और एल है उनका एल और बी हुआ, उनका रिवर्स हो गया है। फिर लास्ट वाले एस और टी है उसका टी और एस हो गया, उनका रिवर्स हो गया। यानी सेंटर वाला नया, पहले दो एलिमेंट का रिवर्स आपस में उन्होंने इंटरचेंज कर लिया पोजीशन, लास्ट के दो एलिमेंट ने आपस में इंटरचेंज कर लिया। फिर देखिए आप मेन जो हमें चाहिए, जो आपका दो से तीन और चार से क्वेश्चन मार्क में चेंज होगा वो आपका क्या है, जो एलिमेंट यहाँ पर एल था वो एक राइट साइड में गया, फिर बी एक राइट में गया, पी एक राइट साइड में गया, टी लेफ्ट जो है राइट साइड में गया। तो एक एक राइट में शिफ्ट होते जा रहे हैं और लास्ट में जो एस है वो आपका लेफ्ट में यहाँ पर एस आ गया। जो लेफ्ट राइट मोस्ट जो एस है वो बिल्कुल लेफ्ट में आ गया आपका, रिवर्स पीछे, बाकी एक एक एलिमेंट आगे शिफ्ट हो रहे हैं। तो ये चेंज अगर आप फोर में अप्लाई करेंगे तो आपका पी जो है वो बिल्कुल लेफ्ट में आएगा और बाकी एक एक आगे शिफ्ट हो जाएंगे। L S C T, P L S C T ये आपका ऑप्शन थ्री में दिया गया। तो दो तरह के चेंज थे यहाँ पर, उनको आपको पहचानना है। एक कोड लैंग्वेज है उसमें कोर्ट को लिखा गया है O C R T R, court को O C R T R लिखा गया है और जज को लिखा गया है U J A E G. Order को बताना है क्या लिखा जाएगा। तो देखेंगे एलिमेंट्स को, तो आप शुरू में सी ओ है, ओ सी हो गया, ओ सी यानी रिवर्स हो गया उसका, यानी C O U R T O C R T R. तो जो यू से आर बीच में चेंज हुआ माइनस थ्री का हुआ है, ओ और सी आपस में इंटरचेंज हुए हैं और ये आपके आर और टी आपस में आपके इंटरचेंज हुए। तो लॉजिक क्या आपका बीच वाला सेंटर वाला है उसमें माइनस थ्री होगा और बाकी शुरू वाले आपस में इंटरचेंज, बाद वाले दो लेटर्स जो है आपस में इंटरचेंज। सेम जज में चेक करेंगे, जे और यू का यू और जे हो गया, जी और ई लास्ट में है, ई और जी हो गया और बीच में जो डी है उसका माइनस थ्री करके ए आ गया आपका। सेम ऑर्डर से हमको निकालना है, क्या आएगा आपका आर और ओ हो जाएगा, लास्ट में आपका आर और ई हो जाएगा। शुरू वाले और लास्ट वाले को हमने रिवर्स कर दिया, डी से माइनस थ्री करेंगे ए आएगा, यानी R O A R E, ये आपका ऑप्शन फोर में दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप, ये आपका वेन डायग्राम का क्वेश्चन है, आपको बताना है इलेक्ट्रिक अप्लायंस, रेफ्रिजरेटर और फ्रीजर का रिलेशन कौन से ऑप्शन में करेक्ट दिया गया। तो ऑप्शन टू यहाँ पर आपका करेक्ट होगा। रेफ्रिजरेटर और फ्रीजर आपके अंदर लिंक्ड हो सकते हैं एक दूसरे से और ये दोनों आपकी इलेक्ट्रिकल अप्लायंस है, ये आपका बाहर वाला सर्कल होगा।
फिर एक और आपका वेन डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन है, पेंसिल, इरेजर और शॉर्पनर, इनको बताना है। तो तीनों अलग अलग स्टेशनरी के आइटम है, पेंसिल, इरेजर और आपका शॉर्पनर, ये आपस में रिलेटेड नहीं है, अलग अलग है, तो ऑप्शन टू आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप, नंबर से रिलेटेड है, एनालॉजी का क्वेश्चन है। जैसे सात, इक्यानवे और अट्ठानवे रिलेटेड है, ऐसे ही चार, बावन और छप्पन रिलेटेड है। ऑप्शन में तो बताना है आपको सेम रिलेशन पर कौन सा जो है, कौन से नंबर का पेयर रिलेटेड है। सबसे पहले रिलेशन देखते हैं सात, इक्यानवे और अट्ठानवे में। सात को अगर तेरह से मल्टीप्लाई करें तो इक्यानवे आएगा, तेरह से इक्यानवे होता है, और चौदह से आपका अट्ठानवे होता है, यानी फोर्टीन सेवन जा नाइन्टी एट आएगा। लॉजिक क्या है आपका, पहला जो नंबर है ए, उसको चौदह तेरह से मल्टीप्लाई करते हैं तो बी आ जाता है दूसरा नंबर, और अगर चौदह से मल्टीप्लाई करते हैं तो तीसरा नंबर सी आ जाता है। सेम चेक करते हैं दूसरे वाले जो पेयर है उसमें, फोर की यानी चार की मल्टीप्लाई तेरह से करेंगे, तेरह चौके बावन होता है आपका, और चौदह से करेंगे तो चौदह चौके आपका छप्पन होता है, बिल्कुल करेक्ट लॉजिक है। तो सेम ऑप्शन में चेक करेंगे तो ऑप्शन टू बिल्कुल करेक्ट होगा, बाकी ऑप्शन आपके सेम रिलेशन पर आधारित नहीं है। बारह को अगर तेरह से मल्टीप्लाई करेंगे एक सौ छप्पन आएगा, बारह को चौदह से मल्टीप्लाई करेंगे एक सौ अड़सठ आएगा। तो इस तरह से आपको सेम रिलेशन पहचानना है और करेक्ट आंसर चूज करना है। ये एक आपका फिर से एनालॉजी का क्वेश्चन है, वर्ड एनालॉजी पर बेस्ड। बटरफ्लाई और कैटरपिलर का जो रिलेशन है वही इंसेक्ट का किसके साथ है। जिस प्रकार जो कैटरपिलर है वो यंग वन यानी जो इनिशियल स्टेज होती है बटरफ्लाई की जब जन्म होता है तब वो कैटरपिलर बोला जाता है। ऐसे ही इंसेक्ट की जो इनिशियल स्टेज यानी उसका यंग वन होता है वो लार्वा होता है। ऑप्शन थ्री यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सेम आपका नंबर एनालॉजी का क्वेश्चन है। सात, पैंतीस और बयालीस का रिलेशन है जो वही चार, बीस और चौबीस का है, और सेम रिलेशन पर बताना है कौन से नंबर पेयर्स का जो है रिलेशन है ऑप्शन में से। सात से पैंतीस छः से मल्टीप्लाई, सॉरी सात से पैंतीस पाँच से मल्टीप्लाई करने के बाद आएगा, और सात से बयालीस आपका छः से मल्टीप्लाई करने के बाद आएगा। यानी पहले नंबर को पाँच से मल्टीप्लाई करने पर दूसरा नंबर आ रहा है, पहले नंबर को छः से मल्टीप्लाई करने पर तीसरा नंबर आ रहा है। सेम दूसरे पेयर में चेक करते हैं, चार को पाँच से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो बीस आएगा, चार को छः से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका चौबीस आएगा। यानी लॉजिक दोनों में सेम है, तो ऑप्शन में से चेक करिए, ऑप्शन वन बिल्कुल करेक्ट होगा, बाकी तीनों सेम रिलेशन नहीं फॉलो कर रहे हैं। नौ पंजे पैंतालीस होता है और नौ छिके आपका चौवन होता है, तो आपका सेम रिलेशन पर बेस्ड बिल्कुल ऑप्शन वन करेक्ट है। नेक्स्ट देखिए आपका, ये आपका लेटर सीरीज का क्वेश्चन है, बीच में एक क्वेश्चन मार्क दिया गया है, वहाँ पर बताने कौन से लेटर्स की टर्म आएगी। सबसे पहले पहले लेटर्स को देखेंगे सबके, ई से एफ, एफ से जी, जी से क्वेश्चन मार्क और क्वेश्चन मार्क से आई। हर बार प्लस वन हो रहा है तो जी से प्लस वन करेंगे तो क्या आएगा आपका एच।
सेकंड लेटर में एल से जे, जे से एच और एच से क्वेश्चन मार्क और फिर आपका डी। तो हर बार जो है माइनस टू हो रहा है, चेक करिए आप माइनस टू करके नेक्स्ट लेटर मिल रहा है। तो एच से अगर आप माइनस टू करेंगे तो आपका आएगा एफ। फिर थर्ड लेटर्स में देखेंगे एस से वी, वी से वाई, वाई से क्वेश्चन मार्क और फिर आपका ई। तो हर बार प्लस थ्री हो रहा है तो वाई में प्लस थ्री करेंगे तो आपका लेटर आएगा बी। फिर आपका वी आर एन और क्वेश्चन मार्क और एफ, ये लास्ट के लेटर्स हैं, इनमें माइनस फोर का पैटर्न चल रहा है। तो आप अगर एन में माइनस फोर करके देखेंगे तो आपका लेटर आएगा जे। एन की प्लेस वैल्यू फोर्टीन होती है, वहाँ से माइनस फोर करेंगे जे आएगा आपका। तो करेक्ट ऑप्शन आपका ऑप्शन बी है। तो पैटर्न आपको पहचानना है, अलग अलग लेटर्स देखने हैं कैसे चेंज हो रहा है। <clears throat> नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है सिंप्लीफिकेशन बेस्ड। इसमें कुछ सिंबल्स हैं, कुछ जो लेटर्स हैं उनको डिनोट करना है कुछ सिंबल्स से और उसकी वैल्यू निकालनी है क्वेश्चन मार्क के प्लेस पर क्या आएगा। तो अगर लेटर्स पे हम क्वेश्चन जो है सिंबल्स को रखते हैं तो क्या बनेगा आपका टू, और बी की जगह पे आप प्लेस करेंगे मल्टीप्लाई क्वेश्चन मार्क, डी की जगह पे आपका डिवाइड आएगा और फिर आपका टू इक्वल टू आपका फोर, बी की जगह पे आपका जो है मल्टीप्लाई थर्टी टू और डी पे डिवीजन एट। सबसे पहले राइट साइड को सोल्व करेंगे तो आठ चौके बत्तीस यानी चार आया आपका यहाँ से और चार और चार की मल्टीप्लाई सोलह आएगा। तो जो राइट साइड में सोलह वैल्यू आई, लेफ्ट में आपकी two multiply question mark divide by two है। तो क्वेश्चन मार्क की वैल्यू निकालने के लिए आप क्या करेंगे, सोलह तो राइट में है ही, दो जो डिवाइड में है वो आपका मल्टीप्लाई में जाएगा राइट में और दो जो मल्टीप्लाई में है वो डिवाइड में आएगा, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, सोलह आपका आंसर बचेगा। ऑप्शन वन बिल्कुल आपका करेक्ट होगा। सिंपल क्वेश्चन था आपका। फिर से एक सेम पैटर्न का क्वेश्चन है, यहाँ पर भी हम अगर सिंबल्स जो लेटर्स हैं उनकी जगह पर अगर साइंस को रखेंगे तो क्या बनेगा आपका सेवन प्लस थ्री, फिर आपका बी के प्लेस पर आपका मल्टीप्लिकेशन चौबीस और आपका डी के प्लेस पर डिवीजन टू, इक्वल टू में आपका बनेगा बीस, बी के प्लेस पर आपका मल्टीप्लिकेशन क्वेश्चन मार्क और आपका प्लस में ए के प्लेस पर प्लस और थ्री। यहाँ से अगर क्वेश्चन मार्क की वैल्यू निकालनी है तो आप पहले लेफ्ट वाला सोल्व करेंगे तो आपकी क्या वैल्यू आएगी, चौबीस को दो से डिवाइड करेंगे बारह, बारह तीन छत्तीस आपका, छत्तीस और सात आपका कितना होगा तिरतालीस, तिरतालीस इक्वल टू बीस multiply question mark plus three. तो यहाँ से पहले तिरतालीस में से तीन इधर आके माइनस का होगा चालीस बनेगा और चालीस और क्वेश्चन मार्क की वैल्यू निकालेंगे तो चालीस के डिवाइड में बीस आएगा तो दो आएगी आपकी वैल्यू, ऑप्शन टू आपका करेक्ट होगा। <clears throat> नेक्स्ट देखिए कोड लैंग्वेज में फ्रेंड को लिखा गया है I I F D M E, demand को लिखा गया है M V D D M A, ground को बताना है सेम कोड लैंग्वेज में क्या लिखा जाएगा। तो पैटर्न को समझते हैं हम। सबसे पहले फ्रेंड में देखते हैं F R I E N D, इसमें आपका कोड लिखा गया है आई I F और फिर है आपका डी एम ई। तो ध्यान से देखेंगे लेटर्स को, हम तीन तीन में इसको डिवाइड करते हैं। तो आई का ये आई आ गया, एफ का एफ आ गया, आर का जो है वो अपोजिट यानी रिवर्स लेटर होता है जो इंग्लिश अल्फ़ाबेट में वो आई होता है, तो ये आई आ गया, यानी सेंटर वाले का रिवर्स या अपोजिट, साइड वाले जो है जो आपस में इंटरचेंज कर रहे हैं। ऐसे ही दूसरे जो तीन लेटर का पेयर है उसमें डी यहाँ पर इंटरचेंज, ई यहाँ पर, एन का अपोजिट आपका एम होता है। और ये अपोजिट लेटर कौन से होते हैं, जिनकी प्लेस वैल्यू का सम, जो इंग्लिश लेटर्स होते हैं अल्फ़ाबेट में जो प्लेस वैल्यू होते हैं उनका जोड़ जो है सत्ताईस आता है, तो वो अपोजिट लेटर्स बोले जाते हैं। तो यहाँ पे ये आपका पैटर्न चल रहा है। ऐसे ही नेक्स्ट में चेक करेंगे, एम वी डी में जी आर ओ आएगा, सॉरी डी ई एम में एम वी डी आएगा, तो जो सेंटर में ई का वी बना है वो रिवर्स है, एम और डी जो है इंटरचेंज कर रहे हैं। सेकंड जो इसका तीन लेटर का पार्ट है ए एन डी है, उससे डी एम ए बना है, तो डी और ए इंटरचेंज हो गए, एन का आपका एम बन गया। अब ग्राउंड पे लगाएंगे सेम, जी आर ओ को देखते हैं सबसे पहले। जी आर ओ में ओ और जी तो आपके इंटरचेंज हो गए, सेंटर में आर है जो उसका आएगा आई। फिर आपका यू एन डी को देखते हैं तो डी और यू आपके इंटरचेंज हो गए और एन का बनेगा एम, तो आपका O I G D M U option three बिल्कुल करेक्ट होगा। तो पैटर्न को आपको नोट करना है, सेम पैटर्न पर आपके जो है क्वेश्चन आपके आने वाले एग्जाम्स में भी आपको मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप, सेम नंबर एनालॉजी का क्वेश्चन है, दो तीन क्वेश्चन पहले आ चुके हैं, एक और क्वेश्चन आया है आपका। तीनों नंबर्स में जो रिलेशन है दोनों पेयर के, वही रिलेशन बताना ऑप्शन के किन नंबर्स में होगा। तो छः दो और छियानवे, छः दो से छियानवे कैसे आएगा, छः की मल्टीप्लाई दो से बारह और बारह आठ है आपका छियानवे, यानी पहले दोनों लेटर्स की मल्टीप्लाई आठ के साथ कर दी। दूसरे में चेक करते हैं, पाँच मल्टीप्लाई छः तीस और आठ से मल्टीप्लाई करेंगे दो सौ चालीस, तो सेम लॉजिक आपका बन रहा है। ऑप्शन में चेक करोगे तो ऑप्शन थ्री जो है करेक्ट होगा, ऑप्शन वन टू और फोर जो है ये सेम रिलेशन फॉलो नहीं करेंगे। ऑप्शन थ्री में देखिए वन इंटू टू, टू बनेगा, टू की आठ से मल्टीप्लाई एट से मल्टीप्लाई करेंगे सिक्सटीन आएगा, तो ऑप्शन थ्री आपका बिल्कुल सेम पैटर्न पर है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन दिया गया है जो इंग्लिश डिक्शनरी का ऑर्डर है उसमें बताना इन वर्ड्स का क्या ऑर्डर होगा और करेक्ट जो आंसर है वो आपको चूज करना है, करेक्ट ऑप्शन चुनना है। तो इंग्लिश में जो इनका ऑर्डर होगा वो आपका सबसे पहले डिसेंड आएगा, सबसे पहले डिसेंड आएगा, फिर आपका डिजायर आएगा, यानी चार एक चार, सॉरी तीन एक, तीन एक किस में है, सारे ऑप्शन में है। फिर आपका जो है डेसोलेट आएगा, तीन एक पाँच, तीन एक पाँच आपका जो है दो ऑप्शन आपके एलिमिनेट हो गए, दो और चार बचे हैं अब।
फिर उसके बाद आपका डेप्री डेस्पिरेट आएगा, डेस्पिरेट आएगा तो तीन एक पाँच छः, अभी भी दोनों ऑप्शन करेक्ट हैं। नेक्स्ट जो आपका जो लेटर आएगा, सॉरी जो वर्ड आएगा वो डेस्टिनेशन आएगा, और डेस्टिनेशन आएगा तो आपका कौन सा है ये टू, तो आपका ऑप्शन फोर करेक्ट हो गया, ऑप्शन टू अब गलत हो गया, तो ऑप्शन फोर यहाँ पर आपका करेक्ट है। नेक्स्ट आपका एक लेटर एनालॉजी बेस्ड क्वेश्चन है, सेम चेक करते हैं क्या यहाँ पर पैटर्न है। सबसे पहले दिया गया है टेम्पल, इससे बना है S C J L G Y. फिर आपका church B F R N X B, mosque का बताना है क्या बनेगा। पहले इनमें लेटर्स चेक करते हैं, टी से एस चेक करोगे माइनस वन हुआ है, ई से आप सी देखेंगे माइनस टू, एम से आप जो है जे देखेंगे माइनस थ्री, पी से एल देखेंगे आप माइनस फोर, एल से आप जी देखेंगे माइनस फाइव और आपका ई से वाई माइनस सिक्स। यानी पैटर्न क्या है, पहले लेटर में माइनस एक करके लिखा गया, दूसरे में माइनस दो, फिर माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच, माइनस छः। चर्च में सेम चेक करेंगे आप, सेम आपको मिलेगा सी से बी माइनस वन, एच से एफ माइनस दो, यू से आर माइनस थ्री और आर से एन माइनस फोर, सी से एक्स माइनस फाइव और एच से बी जो है माइनस सिक्स करके मिलेगा आपको। तो सेम लगाते हैं मोस्क में, एम से माइनस वन करेंगे आप एल आएगा, ओ से माइनस टू करेंगे एम आएगा, एस से आप माइनस थ्री करेंगे पी आपको मिलेगा और क्यू से माइनस फोर करके एम मिलेगा, यू से आप अगर माइनस फाइव करेंगे पी मिलेगा और आपको ई से अगर वाई, सॉरी ई से अगर माइनस सिक्स करेंगे वाई मिलेगा। तो L M P M P Y option four आपका करेक्ट होगा। तो इस पैटर्न का भी आपको लॉजिक मिल सकता है, minus one, minus two, minus three, minus four, minus five और माइनस सिक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप, फिर से एक डिक्शनरी ऑर्डर का क्वेश्चन है। इन लेटर्स को, इन वर्ड्स को जो है डिक्शनरी में बताना किस ऑर्डर में है और करेक्ट ऑप्शन आपको चुनना है। तो सबसे पहले जो आपका वर्ड आएगा यहाँ पर लॉजिशियन आएगा, फोर वाला सबसे पहले, तो आपके दो ऑप्शन तो आपके एलिमिनेट हो गए। फिर आपका दूसरा और चौथा बचा है, फिर, फिर आपका आएगा loin cloth, loin cloth second पे आएगा, तो फोर टू, फोर टू आपका ऑप्शन फोर भी गलत हो गया, आपका ऑप्शन टू बिल्कुल करेक्ट है। तो यहाँ पर आपको पूरा भी देखने की ज़रूरत नहीं है, बाकी आप पूरा चेक कर सकते हैं, लेकिन ऑप्शन दो जो लेटर्स हैं, दो वर्ड्स हैं, उनको चेक करते ही आपका करेक्ट ऑप्शन आपको मिल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप, ये आपका घन दिया गया है, क्यूब दिया गया है, ओपन क्यूब है ये, ओपन डाइस भी बोलते हैं इसको, खुला पासा। इसमें आपको बताना है, इसको जब बंद करेंगे तो इन एक दो तीन चार में से कौन कौन सा जो है करेक्ट होगा। देखिए इसमें सबसे पहले अपोजिट फेस पर देखते हैं, ए के तो अपोजिट आई होगा, जेड के आपका यू होगा और ई के ओ होगा।
ए के आपका आई होगा, जेड के यू होगा, ई को ओ होगा। अब देखिए आप जो ये क्लोज आपके फिगर दिए गए इसमें सबसे पहले में ए के साथ में आई है, इसका मतलब ये गलत है, ए के अपोजिट आई आता है। दूसरे में आपका ई के अपोजिट, ई के साथ में ओ आया है, तो इसका मतलब ये गलत है, ई और ओ अपोजिट है। तीसरे में चेक करिए आप, ए जेड ई तीनों अलग अलग है, कोई किसी के अपोजिट नहीं है, तो ये आपका करेक्ट है। फोर्थ चेक करते हैं, जेड और यू जो है वो आपके साथ में दिए गए हैं लेकिन वो अपोजिट होने चाहिए, ये आपका गलत है। एक, एक ही फिगर आपका सही है, ऑप्शन आपका टू करेक्ट होगा, ओनली थ्री। तो ऐसे आपको चेक करना है। लेटर्स के चार क्लस्टर दिए गए हैं, चार ग्रुप दिए गए हैं ऑप्शन में, बताना है कौन सा अलग है, बाकी तीन सेम है। तो आप चेक करेंगे पी आर के एल, इसमें देखेंगे पी से आर प्लस टू, आर से के माइनस सेवन और के से जो एल है वो प्लस वन, यानी plus two minus seven plus one का पैटर्न है। F H A B check करेंगे, एफ से एच प्लस टू, एच से ए माइनस सेवन, ए से बी आपका प्लस वन हुआ है, यानी सेम पैटर्न है। इसका मतलब फिर आप पी एस जे के में चेक करेंगे, पी एस जे के में इसका मतलब है एक का और सेम पैटर्न होगा। अगर पी एस जे के का सेम मिलता है तो वो ठीक है, बाकी का ऑप्शन जो है आंसर होगा, नहीं तो पी एस जे के आपका आंसर होगा। पी एस जे के में आपका प्लस थ्री मिला है, यानी ये अलग हो गया, पहले में प्लस टू था। फिर आपका माइनस एट है, एस से जे और जे से के आपका प्लस वन है, तो ये आपका अलग है, ऑप्शन थ्री आपका जो है करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट आपका ब्लड रिलेशन, रक्त संबंध से रिलेटेड क्वेश्चन है। L is the wife of Q, Q की वाइफ एल है, तो ये हो गया एल इनकी वाइफ। फिर आपका जो है P is mother of M, तो इसको अभी छोड़ते हैं, इनके बारे में नहीं पता। J is the father of L, अब डिनोट करते हैं जे फादर है एल का। फिर है आपका M is the sister of H, H की सिस्टर है, ये भी अभी छोड़ते हैं। J is the husband of H, J husband है एच का, तो एच इनकी वाइफ होगी। और अब वापस आते हैं हम, क्या थी हमारी information, M is the sister of H, M इसकी सिस्टर है एच की, ये एम हो गई आपकी। और फिर है information P is the mother of M, M की मदर पी है, ये पी हो गई और ये इनकी मदर, सबसे ऊपर आपकी पी है। पूछा है P is related to L, P L से कैसे रिलेटेड है, तो पी जो है ये सबसे ऊपर है, ये एल से कैसे रिलेटेड होंगी, ये एल के फादर है, ये एल की मदर है, उनकी बहन है, उनकी माता है, यानी उनकी मम्मी की मम्मी होंगी ये, उनकी मदर की मदर होंगी। तो पी है जो एम एल की मदर की मदर, ऑप्शन थ्री आपका करेक्ट होगा।
ये क्वेश्चन देख लीजिए, आपको जो है हिडन फिगर यानी एम्बेडेड फिगर से रिलेटेड क्वेश्चन है। आपको पहचानना है कि इस दिए गए फिगर में इन ऑप्शन में से कौन सा फिगर छुपा हुआ है। तो अगर आप ध्यान से देखेंगे इस फिगर को तो आपको ऑप्शन वन वाला फिगर डायरेक्ट दिखाई दे रहा है और ये आपका यहाँ पर है, ये आपकी ट्रायंगल है, ये लाइन है, ये लाइन है, तो ये आपका ऑप्शन वन बिल्कुल करेक्ट है। बाकी आपको कोई भी फिगर इसमें नज़र नहीं आएगा, डायरेक्ट रोटेशन नहीं करना है, ये आपको अलाउ नहीं है। क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेंटी फोर है, सिलोगिज्म बेस्ड क्वेश्चन है। वेन डायग्राम ड्रॉ करते हैं, ऑल फ्लावर्स आर ट्री, सभी फ्लावर ट्री हैं, एफ और टी है। ऑल लीव्स आर फ्लावर, अंदर आपका लीव्स है। ये आपका डायग्राम है। पहला कंक्लूजन है ऑल ट्रीज आर फ्लावर, सभी ट्री फ्लावर है। क्या सभी ट्री फ्लावर है? देखिए फ्लावर जो अंदर है उसके, लेकिन पूरा उसके ऊपर सर्कल आएगा कि नहीं ये कंफर्म नहीं है, तो ये पॉसिबल हो भी सकता है और नहीं भी, तो ये फॉलो नहीं करेगा। सेकंड है ऑल लीव्स आर ट्रीज, सभी लीव जो है ट्री के अंदर हमेशा रहेंगी, तो ये आपका ट्रू है, बिल्कुल कंफर्म है। तो आपका only conclusion to follow option three बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप, प्लस का मीनिंग है मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई का माइनस, माइनस का डिवाइड और डिवाइड का आपका प्लस। तो बताना इस इक्वेशन की क्या वैल्यू आएगी। तो सबसे पहले इन साइंस को इंटरचेंज करते हैं इस इक्वेशन में, तो हमें क्या मिलेगा, 250 divide by ten multiply ten minus five और प्लस टू। ध्यान से देखिए आप इनको, ये आपको वैल्यू मिलेगी जब हम साइंस को जो दिए गया इन्फॉर्मेशन है उसके आधार पर हम चेंज करते हैं। तो इसको सबसे पहले डिवाइड को सॉल्व करते हैं, 25 आएगा आपका, 25 की 10 से मल्टीप्लाई 250, माइनस पाँच और प्लस टू से आपका माइनस तीन बचेगा, तो दो सौ पचास माइनस तीन दो सौ सैंतालीस, टू फोर्टी आपका ऑप्शन फोर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप, नंबर सीरीज का क्वेश्चन है। सीरीज में बताना है लास्ट में क्वेश्चन मार्क के प्लेस पर जो मिसिंग नंबर है कौन सा आएगा। तो ध्यान से देखेंगे, एक बार नंबर बढ़ रहा है एक बार घट रहा है, यानी दो अलग अलग सीरीज बनेंगी यहाँ पर। एक बनेगी 115 से 122 से एक सौ उनतीस, यानी प्लस सात की ये सीरीज है। फिर दूसरी 130 से एक सौ सैंतीस, एक सौ सैंतीस से क्वेश्चन मार्क, ये भी आपकी प्लस सात की सीरीज है। तो एक सौ सैंतीस में अगर प्लस सात करेंगे तो आपका आएगा 144 और ये ऑप्शन टू आपका करेक्ट है। तो सिंपल दो सीरीज थी, दोनों प्लस सेवन पर बेस्ड है आपकी। फिर आपका एक ये डायरेक्शन बेस्ड क्वेश्चन है। एक पर्सन है जो जेड पॉइंट पर है और वो मूव करना स्टार्ट करता है, ये जेड पॉइंट है आपका, सात किलोमीटर साउथ की तरफ जाता है, ये सात किलोमीटर साउथ की तरफ। फिर वो राइट में मूव करता है और पाँच किलोमीटर जाता है, ये आपका पाँच किलोमीटर हो गया। फिर से राइट में मुड़ता है और तीन किलोमीटर जाता है, ये आपका तीन किलोमीटर हो गया राइट में। तो ये ऐसे मूव कर रहा है। फिर से वो राइट में मूव करता है एक किलोमीटर, एक किलोमीटर हो गया ये।
He takes a left turn and move four kilometre. Four kilometre फिर से मूव करता है लेफ्ट टर्न लेके, लेफ्ट में मुड़ा और चार किलोमीटर, यानी फिर से ये जेड के बराबर में आ गया और ये एक्स पॉइंट है। फिर इसने पूछा कि how much and in which direction does he need to move now to reach the point Z. अगर एक्स से जेड में जाना है तो किस डायरेक्शन में जाना पड़ेगा और कितने किलोमीटर चलना पड़ेगा। तो ये देखिए आप, ये आपका एक किलोमीटर है और ये आपका जो है टोटल पाँच है और एक ये लेफ्ट में जो है राइट में मूव कर गया तो ये आपका चार बचेगा। तो इनके बीच का गैप तो चार किलोमीटर है। चार किलोमीटर आपका तीन ऑप्शन में दिया है। अब डायरेक्शन देखनी है तो एक्स से जेड देखेंगे तो वो उसको इस डायरेक्शन में जाना पड़ेगा, यानी ऑप्शन वन बिल्कुल आपका करेक्ट होगा। ये क्वेश्चन आपका ए प्लस को डिनोट करता है, बी मल्टीप्लाई को, सी माइनस को और डी जो है डिवीजन को। तो इस इक्वेशन की वैल्यू बतानी है। तो इसमें हम जो साइंस के प्लेस पर जो है, सॉरी जो लेटर्स के प्लेस पर साइन रखेंगे तो क्या हमें वैल्यू मिलेगी, उनतालीस, thirty nine divide by thirteen multiply two, फिर माइनस सिक्स प्लस एट, ये आपकी वैल्यू आएगी। इसको सॉल्व करेंगे, सबसे पहले डिवीजन को सॉल्व करते हैं। तेरह तीन उनतालीस होता है तो तीन आएगा, तीन की दो से मल्टीप्लाई करेंगे छः मिलेगा, छः माइनस छः प्लस आठ आया आपका, छः से छः कैंसिल, आठ आपका बचेगा सिर्फ, ऑप्शन टू आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये भी नंबर सीरीज बेस्ड क्वेश्चन है, सॉरी जो है नंबर्स के जो मिसिंग नंबर टाइप क्वेश्चन है, कुछ रो दी गई है उसमें नंबर्स रिलेटेड है, उसी आधार पर बताना तीसरी रो में कौन सा नंबर आएगा। तो ध्यान से देखेंगे उन्नीस, छः और सैंतीस, तो इनको किस आधार पर ये रिलेटेड है। उन्नीस में अगर हम छः मल्टीप्लाई बाई तीन अठारह जोड़ेंगे तो सैंतीस मिलेगा, यानी क्या है आपका लॉजिक, पहला नंबर प्लस में दूसरे नंबर की तीन से मल्टीप्लाई इक्वल टू तीसरा नंबर। सेकंड चेक करते हैं इक्कीस आठ और पैंतालीस, इक्कीस प्लस आठ मल्टीप्लाई तीन चौबीस होता है, चौबीस और इक्कीस कितने पैंतालीस होते हैं। तो ये भी आपका सेम लॉजिक फॉलो कर रहा है, यानी आपका लॉजिक क्लियर है। पहले नंबर में अगर दूसरे नंबर की तीन से मल्टीप्लाई करके जोड़ेंगे तो हमें तीसरा नंबर मिलेगा। यही अप्लाई करते हैं हम तीसरी रो में, सेवेंटी टू प्लस चौदह और तीन की मल्टीप्लाई बयालीस होती है, बयालीस और बहत्तर को जोड़ेंगे तो एक सौ चौदह आएगा, तो आपका ऑप्शन वन बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप, फिगर सीरीज बेस्ड क्वेश्चन है आपका, तो बताना क्वेश्चन मार्क के प्लेस पर जो है इस सीरीज में कौन सा फिगर आएगा ऑप्शन में से। तो ध्यान से देखिए, एक ये पहली हेक्सागन है, एक ये हेक्सागन है तीसरी, तो सेम टाइप की है, ये कुछ अलग टाइप की है। तो इसका रिलेशन फोर्थ के साथ बनाते हैं, पहली का तीसरी के साथ। पहली से तीसरी में जो ये आपकी लाइन है ये अपोजिट कॉर्नर पर शिफ्ट हो गई है, तो इस वाली में शेप ऐसी होनी चाहिए हेक्सागन की लास्ट वाली में, और जो ये लाइन है ये अपोजिट कॉर्नर पर शिफ्ट होनी चाहिए, यानी इस पर आनी चाहिए। तो आपका ऑप्शन थ्री इसके बेस पर करेक्ट होगा। सेम शेप है और अपोजिट कॉर्नर पर लाइन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप, लेटर सीरीज का क्वेश्चन है आपका, और इसमें आपको बताना है कि मिसिंग लेटर की जो सीरीज है, जो टर्म है, वो कौन सी होगी। सबसे पहले पहले लेटर्स को चेक करेंगे सबके, ए से एफ, एफ से के, के से पी, पी से जो है क्वेश्चन मार्क। तो हर बार प्लस फाइव करके नेक्स्ट लेटर आ रहा है, तो पी प्लस फाइव करेंगे तो आपका यू आएगा। सेकंड लेटर में बी से एफ, एफ से जे, जे से आपका एन और एन से क्वेश्चन मार्क। हर बार नेक्स्ट लेटर मिल रहा है प्लस फोर करके, तो एन में प्लस फोर करेंगे आर आएगा आपका। थर्ड लेटर देखते हैं सबके, ई से एच, एच से के और के से एन, तो हर बार जो है प्लस थ्री हो रहा है। और अगर एन में प्लस थ्री करेंगे फिर से तीसरे लेटर में तो आपका लेटर आएगा क्यू। लास्ट लेटर है आपके जी आई के एम, यानी हर बार जो है प्लस टू करके नेक्स्ट लेटर मिल रहा है। G plus two I, I plus two K, K plus two M, और एम में अगर प्लस टू करते हैं आपको ओ मिलेगा, एम एन ओ। तो यू आर और क्यू ओ यानी ऑप्शन टू आपका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप, फिर से लेटर सीरीज का क्वेश्चन है, अब की बार बीच में मिसिंग लेटर का जो टर्म है। तो देखते हैं एम से एल, पहले लेटर्स को एल से क्वेश्चन मार्क, क्वेश्चन मार्क से जे और जे से आई। तो इनमें हर बार जो नेक्स्ट लेटर मिल रहा है माइनस वन करके मिल रहा है। एम से एल माइनस वन है, लास्ट में जे से आई माइनस वन है, इसका मतलब एल से माइनस वन करेंगे तो आपका के मिलेगा। सेकंड लेटर में के से एम, एम से क्वेश्चन मार्क और आपका फिर क्यू और फिर एस, तो हर बार प्लस टू किया जा रहा है, तो एम में अगर प्लस टू करेंगे तो आपका ओ मिलेगा, M N O. Third letter में पी से ओ, ओ से क्वेश्चन मार्क, फिर एम और फिर एल, यहाँ पर फिर से माइनस वन किया जा रहा है, तो आपका अगर ओ में आप माइनस वन करेंगे तो आपका लेटर आएगा एन। सबके लास्ट लेटर देखिए, एन से पी, पी से क्वेश्चन मार्क, फिर आपका टी और फिर वी. तो एम से पी प्लस टू हुआ है, पी से फिर प्लस टू होना चाहिए, पी से अगर प्लस टू करेंगे तो वो आपको आर मिलेगा, पी क्यू आर। तो K O N R option one बिल्कुल करेक्ट है। तो अल्टरनेट लेटर्स में पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे में क्या था, माइनस वन प्लस टू, फिर से माइनस वन प्लस टू, ये आपका पैटर्न था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कोड लैंग्वेज का, वी ए डबल टी को लिखा गया है sixty five, S T O L K को लिखा है सेवेंटी नाइन। सेम कोड पर बताना है generous G E N E R O U S को क्या लिखा जाएगा। देखिए वी की जो प्लेस वैल्यू होती है इंग्लिश अल्फ़ाबेट में वो बाईस होती है, ए की एक होती है, टी की बीस, टी की फिर से बीस, सबका जोड़ करेंगे तो आपको सिक्सटी थ्री मिलेगा और सिक्सटी थ्री में अगर फिर से प्लस टू करेंगे तो हमें सिक्सटी फाइव मिलेगा।
सेकंड में फिर से चेक करते हैं एस टी ओ एल के, एस की 19 होती है, टी की 20, ओ की 15, एल की 12 और के की 11। सबको जोड़ेंगे तो 77 मिलेगा, उसमें दो और जोड़ देंगे तो आपका 79 मिलेगा आपको। यानी लॉजिक क्या है, पैटर्न क्या है, आपको क्लियर होना चाहिए। जो प्लेस वैल्यू है लेटर्स की उनको जोड़कर उसमें फिर से दो और जोड़ दिया गया है तो हमको ये कोड मिल रहा है। तो जेनरस के सभी लेटर्स को देखते हैं। जी की सात होती है, ई की पाँच, एन की चौदह, ई की पाँच, आर की अठारह, ओ की पंद्रह, यू की इक्कीस और एस की उन्नीस। तो इन सभी प्लेस वैल्यू को जोड़ेंगे तो आपका जोड़ बनेगा 104 और उसमें फिर से दो जोड़ना है तो 106 बनेगा, यानी ऑप्शन थ्री आपका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका हिडन फिगर एम्बेडेड फिगर से रिलेटेड है। तो ध्यान से देखिए ये आपका फिगर कौन से ऑप्शन में छुपा हुआ है। तो ध्यान से देखेंगे तो आपका ये फिगर आपको मिलेगा ऑप्शन टू में। और आपका क्या पैटर्न है, ये आपका पैटर्न है सेंटर में और ये आपके ट्रायंगल यहाँ पर है। तो ये आपका पैटर्न है और किसी फिगर में आपको सेम पैटर्न नहीं मिलेगा और फिगर को रोटेट करना अलाउड नहीं है। तो ऑप्शन टू यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट होगा। तो ये विजुअल रीजनिंग के क्वेश्चन आपको डायरेक्ट ऑप्शन से देख के करेक्ट ऑप्शन चुनना होता है। फिर से एक क्वेश्चन है आपका फिगर सीरीज का। फिगर सीरीज के दो क्वेश्चन पहले पूछे जा चुके हैं। तो जो विजुअल रीजनिंग का जो पार्ट है उसकी भी वेटेज काफ़ी हो चुकी है, अब हर एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आ रहे हैं। तो इसको नोट करेंगे आप। सबसे पहले इन सर्कल्स को नोट करते हैं। पहले यहाँ थे, फिर एक लेफ्ट में शिफ्ट हो गए एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, फिर नेक्स्ट दो कॉर्नर में चले गए। तो इसका मतलब यहाँ पर दो सर्कल आने चाहिए और यहाँ पर आने चाहिए, तो आपके जो है ऑप्शन वन और टू तो आपके कैंसिल हो गए, ये तो आपके आंसर नहीं होंगे। अब चेक करते हैं थ्री और फोर में दोनों नीचे हैं। अब पोजीशन चेक करते हैं आप इस पार्ट की। पहले ये डार्क है, फिर डार्क नहीं है, फिर डार्क है, तो अब डार्क नहीं आना चाहिए, तो ऑप्शन फोर करेक्ट है, ऑप्शन जो है थ्री आपका रॉन्ग होगा। तो इस तरह से आपको फिगर सीरीज के क्वेश्चन में मेनली क्या करना होता है, आपको कुछ भी पैटर्न थोड़ा थोड़ा देख के तीन ऑप्शन को एलिमिनेट करना हमारा एम होता है, चौथा आपका आंसर बच जाएगा। पूरे फिगर पूरे पैटर्न्स को यहाँ पर चेक नहीं करना होता, कुछ पैटर्न को देख के जो आपको तीन ऑप्शन को एलिमिनेट करना। गेम का कोड है G M E eight four two six, must का कोड है seven eight five three, M का कोड बताना है। तो ध्यान से देखेंगे गेम में और मस्ट में एम लेटर कॉमन है। नंबर में क्या कॉमन है, नंबर में आपका आठ कॉमन है, इसका मतलब एम का कोड आठ होगा, ऑप्शन फोर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप, डाइस का बेस्ड क्वेश्चन है पासे का। इसमें आपको बताना है कि वन के अपोजिट फेस पर कौन सा नंबर आएगा। दो ये एक पासे की सिचुएशन दिखाई गई है, तो ध्यान से देखेंगे तो पाँच और चार जो नंबर है वो कॉमन है दोनों फेस पे। जब दो नंबर कॉमन हो तो बचे हुए नंबर एक दूसरे के अपोजिट होते हैं, यानी एक के अपोजिट आपका छः आएगा, तो ऑप्शन फोर आपका करेक्ट होगा।
प्लस को माइनस कहा गया, माइनस को मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई को डिवाइड और डिवाइड को प्लस। तो बताना इस इक्वेशन की क्या वैल्यू आएगी। तो हम अगर साइन इंटरचेंज कर देते हैं इनके, जैसा बताया गया इन्फॉर्मेशन में, तो हमें मिलेगी इक्वेशन एक सौ सैंतीस प्लस छप्पन आपका, फिर आपका डिवाइड बाई सेवन, फिर आपका मल्टीप्लाई छः और माइनस आपका इकतीस। इसको सॉल्व करेंगे, बीच में डिवाइड है, इसको सॉल्व करेंगे, छप्पन डिवाइड बाई सात, आठ आएगा, आठ की छः से मल्टीप्लाई करेंगे आपको फोर्टी एट आएगा, यानी one thirty seven plus forty eight minus thirty one. इसको सॉल्व करेंगे तो आपकी जो वैल्यू आएगी वन थर्टी सेवन, यहाँ से आपकी प्लस के सत्रह आएंगे, सत्रह और एक सौ सैंतीस आपके एक सौ चौवन होंगे। ऑप्शन वन बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट फिर से आपका एक और सेम पैटर्न रिलेटेड क्वेश्चन है। ए के प्लेस पर प्लेस प्लस रखना है, बी के मल्टीप्लाई, सी के माइनस और डी के डिवीजन। तो इस इक्वेशन की वैल्यू बतानी है। तो ध्यान से देखिए आप इसको, अगर हम इन लेटर्स के प्लेस पर जो है साइन रखते हैं तो क्या आपकी इक्वेशन बनेगी, 96 डिवाइड बाई तीन मल्टीप्लाई एट माइनस ट्वेंटी फाइव, फिर आपका प्लस फोर्टीन। तो ध्यान से देखिए, ये मैंने इनके जो लेटर्स के प्लेस पर साइन रखने हैं वो रख दिए। अब कैसे करेंगे, सबसे पहले डिवीजन 96 डिवाइड बाई थ्री क्या आएगा आपका 32 मल्टीप्लाई एट माइनस आपका माइनस का 25 है प्लस का 14 है, माइनस ग्यारह बचेंगे। तो आठ और बत्तीस की मल्टीप्लाई करेंगे दो सौ छप्पन आएगा और माइनस ग्यारह दो सौ पैंतालीस, यानी आपका ऑप्शन थ्री करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप, कोड लैंग्वेज का क्वेश्चन है। फ्लोरा को लिखा गया है W Q O L C, money को लिखा गया P N P Y E, going का कोड बताना है। तो ध्यान से देखिए आप, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। नोट कीजिए flora F L O R A, code क्या है इनके W Q O L C. देखिए डायरेक्ट आप प्लस माइनस करके देखेंगे आपको सही से पैटर्न नहीं मिलेगा। तो एक पैटर्न और आपको चेक करना है रिवर्स लेटर का। रिवर्स लेटर मैंने बताए थे जिनका जो जोड़ है वो 27 होता है, वो इंग्लिश अल्फ़ाबेट में जो है रिवर्स लेटर होते हैं। तो एफ का रिवर्स आपका जो लेटर होता है वो होता है आपका यू, और यू में अगर प्लस टू करेंगे तो आपका डब्लू आएगा। ऐसे ही एल में, एल का रिवर्स जो होता है वो ओ होता है, ओ में जो है प्लस टू करेंगे तो क्यू आएगा, यानी reverse plus two reverse plus two. फिर आपका ओ से ओ कैसे आएगा, ओ का रिवर्स होता है आपका एल, और एल में अगर प्लस थ्री करेंगे तो ओ आएगा। यहाँ पर रिवर्स प्लस थ्री कर दिया गया है। आर से एल कैसे आएगा, आर का आपका अपोजिट होता है आई, और आई में अगर प्लस थ्री करेंगे तो आपका आएगा एल। ए से आपका जो सी आया वो कैसे आएगा, ए का रिवर्स होता है जेड और जेड में प्लस थ्री करेंगे तो आपका ये आएगा सी। यानी लॉजिक क्या है, पहले दो लेटर में तो रिवर्स लेटर प्लस टू किया गया है, बाकी के तीन में, पिछले तीन में जो है रिवर्स लेटर प्लस थ्री किया गया। सेम मनी में चेक करिए, एम से और ओ से जो है रिवर्स देख के प्लस टू करते हैं तो पी एन मिलेगा आपको। आप इसको चेक करिए, सेम पैटर्न मिलेगा। लास्ट के तीन में एन ई वाई से आपका जो है पी वाई ई कैसे आएगा, इनके रिवर्स करके प्लस जो है थ्री करेंगे। तो सेम लॉजिक पर गोइंग का बनाएंगे हम। आप इसको चेक करिए, सेम पैटर्न आपको मिलेगा। आपको सिर्फ लॉजिक को नोट करना है, क्वेश्चन आपको कोई भी दिया जा सकता है। यहाँ पर गोइंग का चेक करेंगे, जियो में अगर जी का रिवर्स देखेंगे तो जी का रिवर्स आपका होता है टी और टी में प्लस टू we आएगा। ओ का आपका रिवर्स एल होता है, एल में प्लस टू करेंगे तो आपका एन आएगा। फिर आपका आई का जो रिवर्स लेटर होता है वो होता है आपका आर, और आर में प्लस थ्री करना है। पहले दो में प्लस टू करना था, पिछले तीन में जो है प्लस थ्री, तो आर में प्लस थ्री करेंगे तो आपका जो आएगा यू आएगा। फिर आपका एन, एन में अगर अपोजिट लेटर देखेंगे एम आएगा और एम में प्लस थ्री करेंगे तो आपका पी आएगा। और जी का आपका रिवर्स लेटर टी होता है और टी में फिर से आप जो है प्लस थ्री करेंगे डब्ल्यू आएगा। V N U P W आपका ऑप्शन टू करेक्ट होगा। तो काफ़ी अच्छा लॉजिक था, आपको ध्यान देना इस लॉजिक पर। ये एक नंबर सीरीज का क्वेश्चन दिया गया है, आपको बताना है नेक्स्ट मिसिंग नंबर क्या होगा। देखिए one divide by seven twenty nine, seven twenty nine आपका नाइन की क्यूब होता है। नीचे वाले पार्ट को देखिए, ऊपर माइनस वन है हर जगह, नीचे फिर एट्टी वन नाइन की स्क्वायर होता है, नाइन आपका नाइन की पावर वन होता है। तो नेक्स्ट आपका नाइन की पावर जीरो आना चाहिए नीचे, और minus one divide by nine की पावर जीरो करेंगे, किसी की भी पावर जीरो वैल्यू वन होती है और ये वन आएगी तो माइनस वन डिवाइड बाई जो प्लस वन होगा माइनस वन आपका आंसर आएगा। तो पैटर्न क्लियर है। जो नीचे वाला डिनोमिनेटर पार्ट है वो नाइन की क्यूब, नाइन का स्क्वायर, नाइन की पावर वन और फिर नाइन की पावर जीरो आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप, डायरेक्शन बेस्ड आपका क्वेश्चन है। रोहित है जो वो थ्री किलोमीटर ड्राइव करता है नॉर्थ की तरफ पॉइंट ए से। मान लिया ये पॉइंट ए है, वो तीन किलोमीटर जाता है रोहित नॉर्थ की तरफ, ये तीन हो गया। फिर क्या करता है वो लेफ्ट टर्न लेता है और चार किलोमीटर, ये लेफ्ट टर्न और चार किलोमीटर। फिर वो अगेन लेफ्ट टर्न लेता है और छः किलोमीटर, ये छः किलोमीटर आ गया। फिर क्या करता है वो, वो लेफ्ट टर्न लेता है एक और, और चार किलोमीटर और बी पॉइंट पर पहुंचता है। तो ये सेम लाइन में आ जाएगा चार किलोमीटर जाने के बाद। अब बी बताना है कि उसको कितनी दूर चलना पड़ेगा ए पॉइंट पर जाने के लिए। बी से ये बी पॉइंट है, ए पॉइंट पर जाने के लिए कितने किलोमीटर चलना पड़ेगा। सबसे पहले तो ये तीन तो यहाँ तक है, पूरा छः है तो तीन आपका बचेगा, तो तीन किलोमीटर आएगा आपका। तो ऑप्शन दो और तीन तो कैंसिल हो गए आपके। अब डायरेक्शन देखनी है तो डायरेक्शन बी के पॉइंट ए यहाँ पर है, नॉर्थ में है, तो ऑप्शन वन बिल्कुल करेक्ट होगा।
ये देखिए आपका डाइस पर बेस्ड एक और क्वेश्चन आया है। इसमें आपसे पूछा गया है कि जो फेस जिस पे एक नंबर है उसके अपोजिट कौन सा नंबर होगा, उसके विपरीत जो फेस है उस पर कौन सा नंबर होगा। यहाँ पर ध्यान से देखिए आप, अलग-अलग ये फिगर है, अलग-अलग जो है स्थितियाँ दी गई हैं, क्यूब की पोजीशंस दी गई हैं। तो पहले और तीसरे फिगर को अगर हम देखते हैं तो इनमें एक नंबर कॉमन है, एक। और अगर एक नंबर कॉमन हो तो हम कैसे निकालते हैं अपोजिट फेस को, जो कॉमन है उसको लिखेंगे, सबसे पहले जो फिगर है उसके लिखेंगे, जो कॉमन है उसको लिख लिया और क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रिपीट करेंगे नंबर को पाँच और छः। फिर नीचे दूसरे के लिखेंगे, जो कॉमन है उसको लिखेंगे और क्लॉकवाइज डायरेक्शन में दो और चार। तो अब छः के तो अपोजिट दो हुआ, सॉरी चार हुआ, पाँच के दो हुआ, और जो एक है उसके अपोजिट बचा हुआ नंबर होगा तीन होगा, बचा हुआ नंबर तीन है तो एक के अपोजिट तीन होगा। ऑप्शन वन बिल्कुल करेक्ट होगा। मिरर इमेज बेस्ड क्वेश्चन है आपका। इस फिगर की मिरर में इमेज बतानी है कौन से ऑप्शन में करेक्ट दी गई है। तो बात आपको ध्यान रखनी है, मिरर में इमेज निकालनी है तो आपका जो लेफ्ट राइट पार्ट ही चेंज होंगे, ऊपर और नीचे के पार्ट जो है आपस में चेंज नहीं होंगे। तो इसमें क्या होगा, जो ऊपर और नीचे सर्कल और जो ये आपका स्क्वायर है ये रहेंगे तो ऊपर और नीचे, लेकिन पोजीशन लेफ्ट राइट में उनकी चेंज हो जाएगी, लेकिन इस तरह से आने चाहिए। तो ऑप्शन में आप ध्यान से देखेंगे सिर्फ एक ही डायग्राम में ऊपर दिए गए हैं दोनों फिगर, बाकी में कहीं ना कहीं उनकी पोजीशन नीचे नहीं आ सकती है, साइड में नहीं जा सकती, नीचे नहीं आ सकती। तो ऑप्शन टू आपका बिल्कुल करेक्ट होगा यहाँ पर। तो मिरर इमेज के क्वेश्चन को आपको ऐसे ही कुछ पार्ट चेक करके आंसर जो है चूज करना है, बाकी ऑप्शन को एलिमिनेट करना। इसमें भी आप सेम पैटर्न पर देखेंगे, मिरर में इन लेटर्स की इमेज देखेंगे, दो की और छः की देखते हैं सबसे पहले। दो की इमेज आप देखोगे तो सब में करेक्ट दी गई है। फिर छः की देखिए आप, छः की चेक करेंगे तो ऑप्शन फोर आपका गलत हो जाएगा। इसमें आपकी बिल्कुल छः को जैसा छः बनता है वैसा ही दिखा गया, इमेज नहीं है उसकी। अब बाकी के तीन ऑप्शन देखिए, अब हमारे बचे हैं एक दो तीन। अब इसमें चेक करते हैं हम पी और डी को। पी जो है, पी और डी लेफ्ट और राइट पोजीशन उनकी चेंज हो जाएगी और जो डी की इमेज बनेगी वो तीनों में करेक्ट दी गई है। पी की इमेज जो बनेगी वो आपकी ऑप्शन टू में सिंपल पी लिखा है। एक और आपके तीन बच गए। अब अब चेक करेंगे बाकी ऑप्शन। ऊपर ये आपका नीचे सात और ये सर्कल वाला है, इसको चेक करते हैं दोनों में, तो इनकी लेफ्ट राइट पोजीशन चेंज हो जाएगी, दोनों आपके करेक्ट हैं दोनों में। फिर आपका बचा हुआ है जो सिंबल वो चेक करते हैं, एस और जो ये आपका ऐसे वाला सिंबल है इसको चेक करते हैं, ये लेफ्ट राइट में चेंज होंगे तो आपका जो ये भी आपके सेम दिए गए हैं, तो काफ़ी चीज़ें चेक करनी पड़ रही हैं। अब चेक करेंगे हम जो सेंटर वाला पार्ट है। सेंटर वाला पार्ट चेक करिए आप, ये पहले भी चेक किया जा सकता था। तो आपकी करेक्ट जो इमेज बनेगी वो आपकी ऑप्शन वन में दी गई है इस पार्ट की, ऑप्शन थ्री आपका गलत हो जाएगा। तो इसको हमें पहले चेक करना चाहिए था, तो ये आपका पहले ही हमें आंसर मिल जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप, क्वेश्चन फोर्टी सिक्स है। इन लेटर्स के पेयर्स में थे तीन एक प्रकार से रिलेटेड है, लेकिन चौथा जो है अलग है। उस ऑड लेटर के पेयर को आपको बताना कौन सा है। जे आई जी क्यू चेक करेंगे, जे से आई जो है वो आपका माइनस वन है, आई से जी माइनस टू करके मिलेगा, और क्यू मिलेगा जे का अपोजिट, यानी जो जे है उसका अपोजिट रिवर्स लेटर होता है वो क्यू होता है। ऐसे ही डब्लू से वी माइनस वन, वी से टी माइनस टू, और डब्लू और डी आपके रिवर्स होते हैं। थर्ड में आप देखिए, थर्ड आपका अलग है इनमें से कुछ पैटर्न, के से एल प्लस वन और फिर प्लस टू, तो यहीं पे हमें पता चल जाता कि पैटर्न कुछ अलग है, तो ऑप्शन थ्री आपका करेक्ट होगा। फोर में आपको सेम पहले जैसा पैटर्न मिलेगा। ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है और ये कोडेड ब्लड रिलेशन पर बेस्ड क्वेश्चन है। तो कोडेड ब्लड रिलेशन का जब भी आपको क्वेश्चन मिले, जो जो फैमिली डायग्राम हमें इंफॉर्मेशन से ड्रॉ करना है इस इक्वेशन से, वो आपको ड्रॉ करना है पीछे से। ध्यान रखना है पीछे से आपको शुरू करना है। J star Z, J star Z का क्या मतलब है कि जे है वो मदर है जेड की। जे अगर जेड की मदर है तो जे जेड की मदर है, जेड का नहीं पता मेल है या फीमेल है। फिर C dollar J, C dollar J का मतलब है सी है सिस्टर जे की, जे की सिस्टर सी है तो ये हो गया इसकी सिस्टर। फिर है एम क्वेश्चन मार्क सी, इसका मतलब है कि एम है वो बेटा है सी का, सी का बेटा एम है तो एम और एम का प्लस आएगा यानी मेल है। पूछा है रिलेशन जे किस प्रकार से रिलेटेड है एम से, तो जे का अगर एम से रिलेटेड रिलेशन बताना है तो एम की मदर है सी और उसकी सिस्टर है जे, यानी जे है मदर सिस्टर एम की। ऑप्शन थ्री बिल्कुल करेक्ट होगा। क्वेश्चन देखिए, डाइस का एक और क्वेश्चन आया है। यहाँ पर फेस जिस पर चार नंबर है उसके विपरीत पर उसके अपोजिट बताना है कौन सा नंबर आएगा। तो वन और थ्री फिगर को आप ध्यान से लीजिए। वन और फाइव जो है कॉमन है दोनों में, और मैंने बताया था दो फेस पर अगर कॉमन नंबर है तो बचे हुए दो जो नंबर है वो एक दूसरे के विपरीत होंगे। दो चार के विपरीत होगा, अपोजिट होगा, तो फोर के विपरीत दो आएगा, ऑप्शन वन बिल्कुल करेक्ट होगा। और अगर सिंगल पोजीशन सिंगल फेस पर अगर जो है कॉमन नंबर है तो मैंने बताया था उनको क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लिख के कैसे आप अपोजिट निकालेंगे।
ये क्वेश्चन आपका प्लस को माइनस लिखा गया, माइनस को प्लस, मल्टीप्लाई को माइनस और डिवाइड को मल्टीप्लाई। तो इस इक्वेशन की वैल्यू निकालनी है। तो ध्यान से देखिए, बोडमास रूल के अकॉर्डिंग सबसे पहले ब्रैकेट को सोल्व करेंगे और छोटी ब्रैकेट को अंदर। तो चौदह मल्टीप्लाई के प्लेस पर छः आएगा, ये आपकी ब्रैकेट बनेगी। बीच में मल्टीप्लाई है, प्लस बनेगा और आपका चार मल्टीप्लाई तीन आएगा। इसको सोल्व करेंगे हम तो कितना आएगा, चौदह माइनस छः आठ और प्लस में आपका चार तीन बारह, बारह और आठ आपका बीस बनेगा। तो ये पार्ट अब तक जो है बीस बन गया। अब प्लस में और क्या है आपका, ये है छः माइनस चार और छः माइनस चार पर साइन चेंज करने के बाद क्या बनेगा, प्लस तो आपका डिवाइड बनेगा और छः प्लस चार बनेगा। छः प्लस चार दस होता है, बीस को दस से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, दो आएगा। अब तक हमने इतना पार्ट सोल्व कर लिया। अब डिवाइड बाई थ्री वाला पार्ट बचा है। डिवाइड को लिखते हैं क्या, मल्टीप्लाई, और मल्टीप्लाई थ्री करेंगे तो छः आपका आंसर आएगा, ऑप्शन थ्री बिल्कुल करेक्ट होगा। तो आपको ध्यान से सिर्फ बोडमास रूल का यूज करना है, बस ध्यान रखना है पहले कौन सा पार्ट कौन सा ऑपरेशन लगाना है। पहले आपका ब्रैकेट, फिर आपका डिवीजन और मल्टीप्लिकेशन प्लस माइनस, ये आपके ऑर्डर में सोल्व करना है। आज का लास्ट क्वेश्चन है फिफ्टी क्वेश्चन इस शिफ्ट का जो है, ये आपका नंबर से रिलेटेड क्वेश्चन है, रिलेशन बताना है। 264 और 462 में जो रिलेशन है वही 132 और 333 में, 330 में सेम ऑप्शन में बताना क्या रिलेशन है। देखिए दो सौ चौंसठ में अगर आप एक सौ अट्ठानवे जोड़ेंगे तो चार सौ बासठ मिलेगा, यानी पहले नंबर में एक सौ अट्ठानवे जोड़ा गया तो दूसरा नंबर मिल गया। 132 में सेम चेक करेंगे, 132 में एक सौ अट्ठानवे जोड़ के देखते हैं आपको 330 मिलेगा। तो क्लियर है, दोनों में सेम लॉजिक लग रहा है, तो इसका मतलब जो आपका लॉजिक है बिल्कुल सही है। ऑप्शन में चेक करेंगे आप, तीन सौ छियासी में अगर एक सौ अठानवे जोड़ेंगे आपको पाँच सौ चौरासी मिलेगा, बाकी में ऐसा ऑपरेशन फॉलो नहीं हो रहा है, तो ऑप्शन फोर यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। तो ये हमने जो तीन अक्टूबर 2023 का SSC CPO का फर्स्ट शिफ्ट का जो क्वेश्चन पेपर था उसके रीजनिंग के क्वेश्चन सोल्व कर लिए। आशा करता हूँ सभी क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ आए होंगे। आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं आपके जो डाउट है उसका जवाब ज़रूर दूंगा। तो फ्रेंड्स, अगर आज के ये क्वेश्चन आपको समझ आए हैं, वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें अगर आपने अब तक ये नहीं किया है तो, क्योंकि ऐसा करने से आपको हमारी डेली क्लासेस के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे, आप किसी भी क्लास को मिस नहीं करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये आपके लिए काफ़ी अच्छे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए, जैसे C G L tier two, C H S L tier two और आपका दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम। तो उनके लिए इन क्वेश्चन को बार बार प्रैक्टिस करिए ताकि आप आने वाले एग्जाम्स में अच्छे से इन क्वेश्चन को अटैम्प्ट कर सकें। तो फ्रेंड्स, आज के इन्हीं क्वेश्चन के साथ वीडियो को समाप्त करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट शिफ्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। Thank you.